Hello everyone, welcome back to exambro. दोस्तों, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे BPSC यानी Bihar Public Service Commission ने अपना Assistant Audit Officer की vacancy अनाउंस कर दी है। रिक्रूटमेंट यहाँ पे भर्तियाँ हो रही हैं। 138 यहाँ पे Total Vacancy है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो आप ये यहाँ पे देखिए, Bihar Public Service Commission has given an employment notification, यानी कि नौकरी का उन्होंने Notification निकाल लिया है एम्प्लॉयमेंट के लिए। यहाँ पे Assistant Audit Officer यानी बिहार ऑडिट सर्विस के लिए यहाँ पे vacancy निकाल दी गई है। अब जो कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो इस vacancy के बारे में ध्यान से देखिए, मैं आगे बताता हूँ इसके बारे में, eligibility criteria क्या रहता है इसका, कितनी फ़ीस रहती है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना 138 यहाँ पे Total Vacancy है। ठीक है, तो अच्छी vacancy है, बुरी vacancy नहीं है। पहले बात कर लेते हैं आपकी Application Fee की। देखिए, Application Fee यहाँ पे जनरल के लिए 600 है और अगर आप SC ST के लिए हैं, वुमेन हैं, बिहार से हैं, मतलब औरतें हैं जो बिहार से गर्ल्स हैं, तो उनके लिए 150 है। बाकी PWD के लिए भी यहाँ पे 150 है। Payment Mode आपका Offline और Online यहाँ पे रखा गया है। जो Starting Date है वो आपकी 17 अप्रैल से रखी गई है और Last Date आपकी 15 मई है। ये आपको नोट करना है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको डेट आपको याद रखनी है कि 17 अप्रैल और 15 मई, ये इसकी एंड डेट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Age Limit. अब Age Limit कितनी होनी चाहिए? देखिए, मिनिमम एज यहाँ पे रखी गई है आपकी 21 साल, यानी कम से कम एज 21 साल है। और अगर आप यूआर कैटेगरी के हैं, मेल हैं, यानी कि जनरल कैटेगरी के मेल है, 37 आपकी मैक्सिमम रखी गई है। और आपकी यहाँ पे UR female, OBC और EBC यानी इकोनॉमिकल बैकवर्ड वालों के लिए 40 रखी गई है। ठीक है, SC ST के लिए 42 मैक्सिमम। ठीक है, ये एज रिलैक्सेशन जो मिला है आपको आपके रूल्स के हिसाब से मिला है, जो भी आपको रिजर्वेशन मिलता है उसके हिसाब से। ठीक है, अब क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? देखिए, आपका जो होनी चाहिए क्वालिफिकेशन, आपके पास डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स की, इकोनॉमिक्स होनी चाहिए, स्टैटिक्स या मैथमेटिक्स की। ठीक है, अगर आप एमबीए किए हैं तो आप फाइनेंस से तो आप अप्लाई कर सकते हैं, सीए वाले कर सकते हैं अप्लाई बिल्कुल, आईसीडब्ल्यूए वाले और सीएस कंपनी सेक्रेटरी वाले। ठीक है, तो ये यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो पहले ही बता चुका हूँ 138 Total Vacancy है, आप स्क्रीन पे यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, 138 यहाँ पर Total Vacancy यहाँ पर 138 है। ठीक है, अब ये इसका ऑफिशियल Notification आप देख सकते हैं, बिहार लोक सेवा आयोग। तो जो जो मैंने आपको जानकारी दी है वो यहाँ पे वैसी दे रखी है, तो है ब्रीफली दे रखी है। तो मैंने जो बताया आपको पहले ही बता चुका हूँ सारी vacancy, कुल कितने पद हैं यहाँ पे देखिए 138 vacancy. अपने हिसाब से आप अपनी देख लीजिए कि आपके कितने हैं। अनारक्षित के लिए 54 हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर वाले के 14 हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं, अपने हिसाब से आप इसमें डिटेल में देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे vacancy अपनी कैटेगरी के हिसाब से आप देख सकते हैं। बाकी स्वतंत्रता सेनानियों के लिए यहाँ पे 3 रखी गई है। तो इस तरह दिव्यांगों के लिए देखिए यहाँ पे 2, दृष्टिबंध जिनकी आंखें नहीं है, जो मूक बधिर बोल सुन नहीं सकते, उनके लिए 2 रखी गई है।
जिनमें चलने में दिव्यांगता है, जो चल फिर नहीं सकते, या मनोविकार है, बहु दिव्यांग है, तो उनके लिए एक है। तो वेतमान आपको सातवें वेतन के हिसाब से मिलेगा, यहाँ पे ही दे रखा है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मेन चीज़ बात कर लेते हैं, उम्र सीमा पहले ही बता चुका हूँ मैं आपको, पहले Age Limit बता चुका हूँ आपको बिहार वालों के लिए। और यहाँ पे जो चयन की प्रक्रिया रहेगी, देखिए चयन की प्रक्रिया के लिए यहाँ पे बताया गया प्रारंभिक परीक्षा, यानी जो आपके एक प्रारंभिक परीक्षा रहेगी आपकी मुख्य लिखित परीक्षा एक साक्षात्कार के आधार पर, यानी कि आपका प्रीलिमिनरी होगा, मेंस होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा। तो प्रारंभिक जो परीक्षा होगी तो उसमें सामान्य अध्ययन आपका पूछा जाएगा, सामान्य अध्ययन विषय की होगी और उसके सभी प्रश्न आपके वस्तुनिष्ठ प्रकृति के बहुविकल्पीय होंगे, यानी परीक्षित। और जो ये दो घंटे के मिलेंगे आपको, इसमें अंक होंगे आपके डेढ़ सौ, यानी वन फिफ्टी का आपका होगा और दो घंटे का आपका पेपर होगा। ठीक है दोस्तों, प्रश्नवार बहुविकल्पीय उत्तरों में से प्रश्नवार किसी एक उत्तर का चयन करें, मल्टीपल चॉइस आपके क्वेश्चन पेपर यहाँ पे होगा, पहला वाला जो होगा। ठीक है, मुख्य लिखित परीक्षा जो होगी वो तीन विषयों की होगी, यहाँ पे दे रखा है, जिसमें सामान्य हिंदी होगी तथा आपका सामान्य अध्ययन के दो पत्र होंगे और प्रत्येक पत्र तीन सौ अंकों के होंगे। तो इसका अतिरिक्त यहाँ पे ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है, आप यहाँ पे इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं। जैसे विषय आपका अनिवार्य जो है आपका सामान्य हिंदी, सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न, यानी दो सामान्य अध्ययन के दो होंगे, पहला दूसरा, तीन तीन घंटा की आपको अवधि मिलेगी। ठीक है, तीन घंटे की आपको अवधि मिलेगी, सौ कुछ सौ नंबर का ये होगा, तीन सौ नंबर का ये होगा, तीन सौ नंबर का ये होगा। ठीक है, वैकल्पिक विषय, इसके अलावा आपको वैकल्पिक विषय जो है आपके वो वाणिज्य, अर्थशास्त्र, गणित, सांख्यिकी ये रखी गई है यहाँ पे। तो आप अपने हिसाब से आप देख सकते हैं जो सा भी आप चूज़ करेंगे अपने फील्ड में, जो भी आप जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे। ये भी तीन सौ अंक का तीन घंटे इसके लिए आपको मिलेगी। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो W W dot P P S C है बिहार, वहाँ पे जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, Bihar P P S C dot B I S dot nic dot in. ठीक है, वहाँ पे जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और साक्षात्कार के जो नंबर मिलेंगे वो आपको वो एक सौ बीस मिलेंगे, एक सौ बीस में से दिए जाएंगे इंटरव्यू के। तो अच्छी वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। अगर आप पास आउट हैं, अच्छा आपने क्वालिफिकेशन है, आप रखते हैं, तो इस वैकेंसी को ज़रूर भरिए, बहुत अच्छी वैकेंसी है और का, काफ़ी रुतबे वाली ये वैकेंसी है। और इस कोरोना के टाइम में गवर्नमेंट जॉब पाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी, तो मेनली बिहार वालों के लिए है, और आप बिहार वालों अगर आपको ये वैकेंसी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। जुड़े जाइए हमारे चैनल के साथ, यहाँ पे आपको वैकेंसी मिलती रहेगी, डिटेल्स आपको मिलती रहेगी।